नमस्कार, मैं हूं अवनी चौधरी और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. जैसे कि आप सभी को पता ही होगा, इन दिनों चंडीगढ़ में नगर निगम इलेक्शंस चल रहे हैं और पहली बार चंडीगढ़ में वार्डों की संख्या 26 से बढ़ाकर 35 कर दी गई है। इसी के साथ आपको बता दें, अ, अर्थ प्रकाश टीम एक सर्वे कर रही है, अ, जहाँ पे जनता की राय ले रही है कि जनता का किसके सर पर होगा हाथ, आखिर किस पार्टी का होगा विकास। अ, इस वक्त हम मौजूद हैं वार्ड नंबर 10 में, जिसके अंतर्गत आते हैं सेक्टर 27, सेक्टर 28 और सेक्टर 29। जनता को किस पर है विश्वास और किस पार्टी, अ, किस पार्टी के साथ सपोर्ट करेगी जनता और क्या किस पर विश्वास है, ऐसे ही आज हम अ, जनता से बात करेंगे इस इन्हीं मुद्दों को लेकर। क्या जनता की राय होगी आज हम दिखाएंगे आपको। तो हम खड़े हैं वार्ड नंबर 10 के सेक्टर 29 में। यहाँ पर लोगों का किस पार्टी के अ, साइड ज़्यादा रुझान है हम आपको दिखाएंगे। बात करते हैं इस वक्त हम जनता से। सर, आपका नाम?
अली नाम है जी मेरा।
अली जी, आपको किस पार्टी से इस बार उम्मीद है कि वो आपके कार्य पूर्ण रूप से कराएगी?
देखिए जी, हमें जो दविंदर सिंह बबला जी है उनसे पूरी उम्मीद है, क्योंकि वो द- आ- आठ साल से लगातार काउंसलर रह चुके हैं और उनको ये भी पता है कौन सा कार्य कैसे होएगा। तो हम लोग तो ये बबला जी के साथ है, क्योंकि उनके अंदर काम कराने की क्षमता है, वो अफसरों से काम लेना जानते हैं। और जो कैंडिडेट आए हैं, मुझको तो लगता नहीं उन्होंने कभी उनको राजनीति का एबीसी भी पता है। जिनको एबीसी नहीं पता वो काम क्या कराएंगे राजनीति के अंदर।
अगर बात करें यहाँ के पूर्व अ, काउंसलर की, तो क्या आप उनके कामों से संतुष्ट नहीं हैं?
नहीं नहीं, ठीक है, उनका कार्य कार्यालय भी ठीक रहा है, लेकिन अब जो आ रहा है हम उसके बारे में देखना है। जो बीत गया उसको हम नहीं बोलेंगे। जो आने वाला हमारा सबसे मेन समस्या जो है सीवरेज की है, और ये देखिए लोगों के घरों की तारें हैं यहाँ पर, जिससे शॉर्ट सर्किट होने का, किसी की जान जाने का खतरा है। तो हमने देवेंद्र बबला जी
तो आपने कभी ये जो आपकी समस्याएं हैं नॉर्मल आपने काउंसलर जी से डिस्कस नहीं की?
नहीं, कभी उनसे इस बारे में बात नहीं हो पाई हमारी। तो अब जो आया है इनसे बात हो रही है हमारी।
अगर देखा जाए, बात की जाए वार्ड नंबर 10 की, यहाँ से टोटल चार प्रत्याशी हैं और भी हम यहाँ से अ, लोगों से बात करेंगे। सर, आपका नाम?
रोहित जी।
रोहित जी, आपको किस पार्टी से ज़्यादा उम्मीदें हैं कि आपका वो कार्य पूर्ण कराएगी?
देखो जी, जो हम तो कहते हैं जो दिल्ली में हुआ केजरीवाल जी ने करा, यहाँ भी हो वो काम।
तो आपको केजरीवाल जी पर इतना विश्वास क्यों है?
देखो जी, ये तो जो दिल्ली गया उसको पता है जी, जो दिल्ली में काम हुए हैं, सरकारी स्कूल है, हॉस्पिटल है, सब कुछ सब कुछ बहुत ही फैसिलिटी दी है।
तो आपको लगता है कि चंडीगढ़ में भी ऐसी ही फैसिलिटीज़ मिलेगी अगर आप पार्टी यहाँ पर आती है तो?
हम तो कहते हैं जी एक बारी मौका देना चाहिए। देखो ਨਵੀਂ पार्टी है, एक बारी मौका ज़रूर देना चाहिए इनको।
सर, आपका नाम?
डिम्पी रिहल।
टिम्पी जी, आपको किस पार्टी से उम्मीद है? आपका रुझान किस पार्टी की तरफ है?
देखो मैम, पार्टी तो अभी हमने एक्चुअली क्या है ना, तो congress ने हमें कुछ देना ना देना bjp ने, ना आम आदमी पार्टी ने। जिन्होंने आना बाद में यहाँ से वोटें लेके हमारे को बेवकूफ़ बना के दरवाजे बंद कर लेने हैं। आम आदमी पार्टी का वहाँ पे रिजल्ट देख रहे हैं हम। अब ये है कि उनको एक बार ही मौका दे के देखें हम, इसलिए देंगे कि
यहाँ से एक कैंडिडेट और खड़े हैं, bjp, congress और आपका आम आदमी पार्टी के अलावा एक आज़ाद उम्मीदवार भी खड़े हैं, क्या आपको उन पर विश्वास?
वो तो मैम वो तो मैम ट्रोजन हॉर्स भी हो सकते हैं किसी पार्टी के, ठीक है ना मैम। उनका को तो अभी आपको मालूम है पाँच सात सौ वोटें लेके उन्होंने या तो क्या पता पैसे लेके अगले बैठ जाए, कुछ पता थोड़ा है, क्या पता किसके ट्रोजन हॉर्स है वो। तो ये तो सब पार्टी, ये तो पॉलिटिक्स है। हम तो अभी बच्चे हैं, हमें को तो कुछ मालूम नहीं है, पर लेकिन हमें भी पता लगता है यहाँ पे इतने साल से हम बड़े हुए हैं, ये तो अब थोड़ा थोड़ा तो हमें भी नॉलेज हो गई है कि क्या काम कैसे होने हैं, क्या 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 ये इन्होंने बाद में दरवाजे बंद कर लेने जीत के। ठगियाँ होती होती हैं, करप्शन पूरी है, चाहे congress लगा लो चाहे मैम congress पे लगा लो, टोटल करप्टेड, इतने सालों से देख रहे हैं।
तो आपको किस पार्टी से ज़्यादा उम्मीद है?
bjp लगा लो, टोटली करप्टेड, ठीक है मैम। आम आदमी पार्टी दिल्ली में जाके हमने जो अभी डेली न्यूज़ पे देखते हैं हम हम तो मैम आम आदमी पार्टी को बोलेंगे, आम लोग हैं, देखेंगे एक बार मौका देके हम लोग।
मैम आपका नाम?
मेरा नाम है मीना कुमारी।
मीना जी, आपको क्या लगता है, जैसे अभी सर ने बोला है कि congress पार्टी या bjp पार्टी करप्टेड है और आप पार्टी की लोग उम्मीद लगा रहे हैं कि जिस तरीके से दिल्ली में काम किए गए हैं उसी तरीके से अगर आम आदमी पार्टी चंडीगढ़ में आती है तो वो लोगों के इसी तरीके से कार्य कराएगी, तो आपको क्या लगता है?
मेरे को तो उम्मीद congress पार्टी की तरफ से है, congress पार्टी जीतेगी और बबला भाजी जीतेंगे और हमारे को किसी के पास उम्मीद, कोई उम्मीद नहीं है।
आपको क्या लगता है कि congress पार्टी अ, किस तरीके से कार्य कराएगी और किस आपको विश्वास किस तरीके से है congress पार्टी?
विश्वास ये है कि अभी तक तो कह रहे हैं कि अच्छा काम करेंगे, आगे पता नहीं जीतने के बाद पता चलेगा कि क्या अच्छा काम करेंगे या नहीं करेंगे, या जीत के अपने कमरों में बैठ जाएंगे, हमें इनके कुछ पता नहीं है।
तो आपको पूर्ण रूप से मतलब congress पार्टी पर विश्वास है। लोगों का कहना है कि अ, congress पार्टी ने पहले पूर्व में कोई कार्य नहीं कराए हैं, तो आपको किस प्रकार उन पर विश्वास है?
उम्मीद तो है congress पार्टी में, ये मकान जितने भी बने हुए हैं, जितने भी दिए हैं, सारे congress पार्टी ने तो दिए हैं और किसने किन्होंने दिए हैं।
क्या क्या उम्मीदें हैं आपको congress पार्टी से, किस किस प्रकार के कार्य कराएगी वो?
अभी तो जब हमारे को कोई काम पड़ेगा तो तभी हम अब उनको उनको बोलेंगे ना कि हमारे को ये काम, अभी तक तो कोई काम नहीं है।
तो यानी अब तक आपको कोई अ, कार्य नहीं पड़ा है?
तो खुद मैंने अपने काम खुद किए हैं, अभी किसी के ऊपर उम्मीद नहीं थी मेरे को।
जी सर।
मैम जो आम आदमी पार्टी के मेरे फ्रेंड्स जो दिल्ली से आते हैं ना, वहाँ पे जो जरनैल सिंह जी हैं, वहाँ पे मेरे जो अब मेरे फ्रेंड्स हैं, मैं क्यों इन इनके साथ इंट्रोड्यूस हुआ हूँ कि मैं आम आदमी को क्यों टिकट पाने के लिए बोल रहा हूँ, वोटिंग पाने के लिए बोल रहा हूँ। वहाँ पे ना मैम आपकी सेविंग है, बिजली के बिल मैंने खुद देखे अपनी आंखों से, जो अपनी आंखों से देख लेना उस पर विश्वास करना चाहिए। आप लोग ना congress bjp करते करते ना भट्टा बिठा रखा है देश का, ठीक है मैडम। वहाँ पे बिल आता नहीं है मैम, ना बिजली का ना पानी का, वो आपकी सेविंग है। आप अपने बच्चों के लिए वोट डालो, अपने फ्यूचर के लिए वोट डालो। ये जो स्कूल है ना, ये कॉन्वेंट बनाने के लिए वोट डालो। ये congress bjp ने कुछ नहीं देना, अपने आप कमाना, अपने आप रोटी खानी है। बबला जी ने आप आपके आके आके ना वो नहीं देने हैं दस किलो ना आम आदमी वाले नहीं देने। जो सेविंग होगी ना वही पैसे बच के आप लोग ना पैसे पैसे से अपना घर का थोड़ा सा चला सकते हो। आज नहीं होगी, मान लिया ये एमसी के इलेक्शन है, लोग कहते हैं कि एमसी के इलेक्शन है, आप लोग मौका दोगे धीरे धीरे एमपी चेंज हो गए, धीरे धीरे बदलाव आएगा। ये थोड़ा कि एकदम से बदलाव आ जाता है, बूंद बूंद से समुंदर भरेगा। कल को इन फ्यूचर देखना अच्छा तो ये congress bjp छोड़ दो, आम आदमी पार्टी को एक बार मौका दे के देखो, शायद बढ़िया हो जाएगा तुम्हारा।
मैम आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि सारे जानी congress है या bjp है, कोई भी है, जीत के उन्होंने अपने घर बैठ जाना। राशन पानी तो हमारे को ना उन्होंने देना, ना bjp वाले ने देना, ना congress वाले ने देना। लेकिन इतनी उम्मीद रखती हूँ कि जीतेगी congress, बस इतना पता है कि सपोर्ट उनकी है।
और आपको पूर्ण रूप से विश्वास है कि congress की ही जीत होगी।
हर बच्चे बच्चे के मुंह पे, सबके मुंह पे यही चढ़ा कि congress जीतेगी।
जैसे कि आपने सुना ही होगा, यहाँ पर सभी पार्टियों के विश्वास है जनता को। जनता का कहना है कि सारी ही पार्टियां लगभग अपने कार्य पूर्ण रूप से निभाएगी। और वहीं अगर देखा जाए, बात की जाए bjp पार्टी की, तो bjp पार्टी के इस सेक्टर में हमें थोड़े समर्थक कम दिखाई दिए हैं। ऐसी कुछ अहम खबरों को जानने के लिए बने रहे Arth Parkash TV पर। मैं अवनी चौधरी, Arth Parkash TV से। इस वक्त हम मौजूद हैं सेक्टर 27 में, वार्ड नंबर 10 के अंतर्गत जो आता है। आइए देखते हैं इस सेक्टर में लोगों का रुझान किस पार्टी की तरफ है, किस पार्टी पर लोगों को विश्वास है। मैम आपका नाम?
शालविन।
सालविन जी, आपको किस पार्टी से उम्मीदें हैं कि आपके आने वाले जो अब काउंसलर होंगे वो कौन होना चाहिए?
देखिए, हर वक्त अपना हमारे बबला जी आते हैं। मैं चाहती हूँ इस बार युवा को आगे लाएं, क्योंकि जो युवा की सोच है वो बिल्कुल अलग है। तभी हमारी मल्टीनेशनल कंपनीज युवा को लेती हैं, क्योंकि वो बदलाव लाते हैं। इसलिए मैं चाहती हूँ इस बार किसी युवा को लाया जाए। बस मेरी तो यही।
आप युवाओं में किसको सपोर्ट करेंगे? ऐसी कौन सी पार्टी है जिससे आपको उम्मीदें हों कि वो आपके आने वाले टाइम में कार्य पूर्ण कराएगी?
देखिए, मैं सेक्टर 28 से हूँ, तो मेरे यहाँ पे आ, राशि भसीन जी हैं, शायद वो bjp से हैं। तो मैं चाहती हूँ इस बार राशि भसीन जी को आगे लाए लाया जाए, क्योंकि जो एक नारी सुन सकती है हमारी बात, मेरे ख्याल से हम किसी, क्योंकि सफाई का काम एक औरत का होता है और वो एक औरत ही बेहतर समझ सकती है।
बात की जाए नारी की तो एक आज़ाद उम्मीदवार भी उठी हुई हैं, सुशीला पाठक जी, वो भी एक नारी हैं, तो आप क्या कहेंगे इसके बारे में?
देखिए, मैं युवा नारी की बात कर रही हूँ, यंग जनरेशन की बात कर रही हूँ, क्योंकि हमारी एमएनसी कंपनीज भी यंग लोगों को ही आगे लाती हैं, क्योंकि यंग लोगों में कैपेबिलिटी होती है, कैपेसिटी होती है कुछ नया करने की। बस मैं तो यही कहना चाहूँगी।
मैम आपका नाम?
प्रियंका भसीन।
प्रियंका जी, आपको किस पार्टी से उम्मीदें हैं? क्या लग रहा है कि इस बार वार्ड 10 में किस पार्टी का दबदबा है?
देखिए, मुझे लग रहा है कि भाजपा का, bjp का पूरा दबदबा है और इतने सालों से congress यहाँ पे कर रही थी। ठीक है, उन्होंने भी काम किया है, बट कुछ लिमिटेड एरियाज़ ऐसे रह गए, कुछ नहीं काफ़ी एरियाज़ ऐसे रह गए जहाँ पे कोई डेवलपमेंट, कोई आप कह दो एडवांस चीज़ें कुछ भी नहीं हुई। कहीं के पार्क्स बहुत
एरिया ऐसे वो कौन से एरिया हैं जिसमें डेवलपमेंट नहीं हुई?
जाइए आप 29 सेक्टर खुद जाके देखिए। 28 सी जाके देखिए, 28 सी में इतनी गंदगी, इतनी गंदगी मतलब कि मैं खुद 28 सेक्टर में रहती हूँ, 28 ए में रहती हूँ, वी आर नॉट सेटिस्फाइड.
तो आपने कभी जो आपके पूर्व काउंसलर जी रहे हैं उनसे संपर्क साधने की कोशिश की?
पूरी कोशिश की है, पर हमारी कोई सुनवाई नहीं करी।
अ, सर आपका नाम?
मेरा नाम गौरव है।
गौरव जी, आपको क्या लगता है कि आपको किस पार्टी पर विश्वास है कि आने वाले टाइम में आपके वो कार्य कराएगी?
जी, मैं भाजपा को लाना चाहता हूँ आगे, क्योंकि भाजपा काम करा रही है। जैसे मनी बाजरा में जब congress थी तो जो पुल अभी बना है वो भाजपा के होते हुए बना है। पहले इतनी भीड़ हुआ करती थी वहाँ पर कि जब congress थी तो वो बना ही नहीं, ठीक है। और रही बात हम वार्ड की, और सताई अठाई तो है ही है ही, उनतीस नया जुड़ा है, तीस में जाके ना एक बारी पार्क में जाके देखिए, जहाँ बबला जी रहते हैं वहाँ के पार्क देखिए और तीस के पार्क देखिए, वहाँ इतना गंदा है।
जैसे कि आपने कहा कि congress पार्टी ने कार्य के लिए क- अ, विपक्षी पार्टी congress का ये कहना है कि उनके टाइम पे महंगाई नहीं थी, तो इसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे?
जी, महंगाई तो होएगी, देखो देश बढ़ रहा है, पहले तो पहले से महंगाई आती हुई है, ठीक है। पहले चवन्नी होती थी, अब दस रुपये भी महंगे पड़ते हैं, फिर सौ रुपये भी महंगे लगते हैं, ठीक है जी। अब महंगाई तो जैसे देश बढ़ेगा तो महंगाई होएगी होएगी। अब ये है कि हाँ, थोड़ा बहुत देखना पड़ता है, सबके लिए महंगाई है, गरीबों के लिए भी, अमीरों के लिए भी।
कोई भी ऐसे लोकल मुद्दे बताइए जिस पर काम नहीं हुआ।
जी, जैसे सेक्टर तीस की वजह से अब उनतीस आया है छोड़ के, उसे चेंज हो गया वार्ड। अब एक बार ना आप सेक्टर तीस में जाके देखिए, वहाँ के पार्क इतने गंदे हैं, इतने गंदे, हद नहीं है। मैंने बबला जी को पर्सनल मैसेज भी करा था, मैं आपको दिखा सकता हूँ, ठीक है। गटर के लिए आज 2019 23 जनवरी को करा था, आज तक उन्होंने देखा नहीं है। अब हम तीस वाले उन्हें भेजते हैं, वो मैसेज नहीं देखते। वैसे उनका फ़ोन आ जाता था कि लड़के चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। ऐसा नहीं होता ना, जब साथ देंगे तभी हम साथ खड़े होंगे। अपने लड़के उन्होंने लगा दिए ट्यूबवेल पे, ठीक है। गरीब बंदों को देखा नहीं, अपने साथ के जितने भी उनके लड़के हैं उनको बस काम करवाया और दूसरे बच्चों को देखा भी नहीं।
सर आपका नाम?
अभिषेक शर्मा।
अभिषेक शर्मा जी, जैसे कि आपको पता ही है चंडीगढ़ में नगर निगम के इलेक्शंस चल रहे हैं और अ, अनेक पार्टियां भी इसमें प्रत्याशी के रूप में उम्मीदवार खड़े हैं, तो आप किस पार्टी को सपोर्ट करेंगे, किस पार्टी पर आपको उम्मीद है कि वो आपके आने वाले टाइम में कार्य कराएगी?
देखिए, अभी मैं सत्ताईस सेक्टर में रहता हूँ, तो शिकायतें हैं काफ़ी लोगों में है कि काफ़ी जो गार्बेज कलेक्टर्स हैं वो टाइम पे नहीं आते या पार्कों की साफ़ सफाई है ना, क्योंकि बच्चे भी वहीं खेलते हैं, बुज़ुर्ग भी वहीं सैर करते हैं, तो थोड़ा सा है प्रॉब्लम। और दूसरा अभी जो हमारे एरिया में हमें लग रहा है थोड़ा बदलाव आएगा इस बार, अ, क्योंकि एक तो bjp से जो कैंडिडेट हैं I think राशि भसीन जी, तो एक तो नया चेहरा है, युवा है, तो उनका एक विजन है।
लेकिन उनके कंपैरेटिवली अगर मैं देखूँ बबला जी की जो धर्मपत्नी है तो बबला जी पर पहले ही काफ़ी भ्रष्टाचार के आरोप रह चुके हैं। तो अभी महँगाई मुद्दा नहीं है हमारे हिसाब से। बेसिकली एक साफ़ और ईमानदार व्यक्ति आना चाहिए।
अगर बात की जाए आप पार्टी की जो कि पहली बार चंडीगढ़ में उतरी है, उस पर उनका कहना भी है आप पार्टी वालों का कि वो वादे नहीं गारंटी के साथ अपने वादे पूर्ण करेंगे, तो आप उस पर क्या कहेंगे?
देखिए, आम आदमी पार्टी काफ़ी सालों से एक्टिव नहीं है, सिर्फ इलेक्शंस में एक्टिव होती है, वो भी कुछ कुछ जगह एरिया में हमें देखने को मिले हैं। लेकिन जब आप देखिए कि कोविड की प्रॉब्लम थी, पूरे देश में प्रॉब्लम महामारी की चल रही थी, तो ये आम आदमी पार्टी, congress कहीं पर भी नहीं थी। तो एक bjp पार्टी वाले वर्कर्स आए थे हम लोगों के पास मास्क डिस्ट्रीब्यूट करने या सैनिटाइज़र देने के लिए। जैसे कि मैंने देखा था हमारे यहाँ पे जो एमसी के जो सफाई कर्मचारी, उनको भी उन्होंने प्रोत्साहित करने के लिए उनको अवार्ड किया, उनको कुछ ना कुछ सैनिटाइज़र वगैरह दिए। तो एक अच्छी सोच है। और बाकी ये लोग हैं जो सिर्फ इलेक्शंस में ही आते हैं, लेकिन bjp के वर्कर्स हमें दिखते रहते हैं। वो जनरली हमें पार्क में मिल जाते हैं पूछने के लिए क्या यहाँ पे हो रहा है क्या नहीं। तो हमें उम्मीद है कि इस बार बदलाव होगा सेक्टर दस के अपना सताईस, अट्ठाईस और उनतीस में, जो दस नंबर वार्ड है। तो
जैसे कि आपने सुना ही होगा, लोगों का कहना है कि अ, हर प्रत्याशी को जो congress के पूर्व काउंसलर हैं उन्होंने कार्य तो कराए लेकिन पूर्ण रूप से नहीं कराए हैं। इसी के साथ उनका कहना है कि इस बार यूथ को मौका दिया जाए क्योंकि यूथ का जो सोचने का लेवल है वो एक अलग ही तरीके का होता है।
हो जाओ।
इस वक्त हम खड़े हैं सेक्टर 27 में, यहाँ पर देखते हैं कि लोगों का किस पार्टी की तरफ रुझान है। सर आपका नाम?
मेरा नाम समीम अहमद है जी।
सर आपको क्या लगता है कि इस बार किस पार्टी का दबदबा दिखने में आ रहा है?
यहाँ पे congress का दबदबा है जी, और हमारे जो काउंसलर साहब हैं, पहले देवेंद्र सिंह बबला जी हैं, अब उनकी वाइफ हरप्रीत कौर खड़ी हैं और वो बहुत भारी मतों से जीत के जाएंगे। अगर हमारी कोई जैसी भी किसी तरह की प्रॉब्लम होती है तो व्हाट्सएप करो, तुरंत बंदे ठीक करने के लिए आ जाते हैं।
तो अगर वो आते हैं आगे तो आपको किस तरीके की उनसे उम्मीदें हैं कि किस प्रकार के वो कार्य कराएंगे?
उन्होंने यहाँ पहले भी बहुत अच्छा काम किया है, ग्रीनरी वगैरह सब उन्होंने लगवाई हुई है, वार्ड में सफाई की अच्छी व्यवस्था है, सड़कें बहुत हमारे अच्छा काम करते हैं वो, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ही नहीं है।
सर आपका नाम?
अब्दुल हमीद।
अब्दुल जी, आपको किस पार्टी से उम्मीद है कि जो भी आपकी समस्याएं होंगी वो सुलझाएंगी पूर्ण रूप से? क्या लगता है?
तो ऐसा है जी, congress के अलावा तो और कोई यहाँ है ही नहीं, सीधी सी बात तो ये है, क्योंकि congress के अलावा यहाँ किसी ने किया ही कुछ नहीं। इस हुकूमत आज़ाद उम्मीदवारों का कोई वैल्यू नहीं है जी, क्योंकि आज़ाद उम्मीदवार की जो पोजीशन है ना, वो उनकी सिर्फ दिल्ली के अंदर है, बाकी नहीं है।
इस बार एक आज़ाद उम्मीदवार भी खड़ी हुई हैं। जी। नहीं, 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 वो तो आप पार्टी की है, हम तो आज़ाद उम्मीदवार की बात कर रहे हैं।
आज़ाद उम्मीदवार भी सेम ऐसे ही हैं। आज़ाद उम्मीदवार क्या करेगा? मान लो अगर कोई बन भी जाता है तो कुछ नहीं कर पाता, क्योंकि पार्टी जो होती है वही काम करती है, पार्टी के अलावा बहुत मुश्किल बात है। और फिर ये बिकते हैं लोग, ये भी आपको बता देता हूँ मैं, क्योंकि कोई ना कोई अगर मान लो congress की वोटा माड़ी मोटी एक आध सीट कम रहेगी तो इन्हें खरीद लिया जाता है, bjp भी ऐसा ही करती है, तो होता ही है।
आज़ाद उम्मीदवारों की कोई वैल्यू नहीं, आज़ाद उम्मीदवार को तो वोट देना जो है महज बेवकूफ़ी है।
तो यानी आपको विश्वास है कि
जी पूरे बहुमत के साथ यहाँ congress ही आएगी पूरे शहर के अंदर, एक सब यहाँ नहीं, पूरे ही शहर के अंदर।
अ, सर आपका नाम?
महेंद्र सिंह।
महेंद्र सिंह जी, आपको क्या लगता है कि आपके आपका किस पार्टी की तरफ रुझान है और किस पार्टी पर आपको उम्मीद है, विश्वास है कि आपके आने वाले जो आगे कार्य होंगे उसको वो पूर्ण रूप से निभाएगी?
यहाँ से तो पहले से ही बबला जी जीते आ रहे हैं congress पार्टी के, और अब बार भी बहुत तगड़ी वोटों पे जीतेंगे वो।
यानी आप पहले उनके पूर्व जो काम थे उनसे सहमत है, संतुष्ट हैं?
जो उनके पास कभी भी चल जाओ, वो जो है बिल्कुल हर एक बंदे का काम करते हैं, पार्टीबाजी से ऊपर उठ के। ये नहीं है कि उनको किसी ने वोट डाला या नहीं डाला, वो अपने वार्ड के हर एक मेंबर का मतलब पूरा सत्कार करते हैं।
जैसे कि आपने सुना होगा यहाँ पर लोगों का रुझान ज़्यादा congress पार्टी की तरफ दिख रहा है। उनका कहना है कि वो पूर्व पार्षद भी पहले रह चुके हैं, उन्होंने अच्छे कार्य कराए हैं और इस बार भी लोगों को उम्मीद उनसे ही है। इसी के साथ उनका कहना है कि आज़ाद पार्टी पर इनको भरोसा नहीं है, ना ही इतना इनको आप पार्टी पर है, लेकिन congress का यहाँ पर दबदबा हमें ज़्यादा देखने को मिला है सेक्टर सत्ताईस में। आगे भी हम देखेंगे किस लोगों का रुझान किस पार्टी की तरफ है कि अब हमारा एक सेक्टर रहता है वो रहता है अट्ठाईस अट्ठाईस में लोगों का क्या कुछ कहना है हम दिखाएंगे आपको। इस वक्त हम खड़े हैं वार्ड नंबर दस में, सेक्टर अट्ठाईस में। यहाँ पर लोगों का रुझान किस पार्टी की ओर है, किस प्रत्याशी पर वो विश्वास करते हैं, आइए जानते हैं। सर आपका नाम?
रोमी बहुजा।
अ, रोमी जी, आपको क्या लगता है कि किस प्रत्याशी पे आपका विश्वास है कि वो पूर्ण तरीके से आपके कार्य कराएगा?
हमारा विश्वास फ्रैंकली स्पीकिंग अभी तक हमें यही नहीं एग्जैक्टली कि सारे के सारे प्रत्याशी हैं कौन यहाँ पर। खाली एक वो मिसेस बबला के बारे में मालूम है, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग में हमारा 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 माइंड बड़ा क्लियर है कि एक्स वाई जेड जो भी आए, चाहे वो आप आम आदमी पार्टी से आए, चाहे वो bjp से आए, चाहे वो congress से आए या कोई इंडिपेंडेंट आए। एक इंडिपेंडेंट भी आई थी टेलीविज़न जिनका वो था, तो मैं उनको भी यही बोला था।
सुशीला पाठक जी हैं आज़ाद उम्मीदवार, तो वहीं अगर congress की बात करें अ, हम्म।
तो यही जानते हैं कि भाई जो भी आए यहाँ पर डेवलपमेंट करे। यहाँ पर जो आप देख रहे हो गंद वगैरह जो रखा रहता है, हमारी मुसीबतों को ध्यान दे, हमारी जो डे टू डे प्रॉब्लम्स है उनका निवारण करे और डेवलपमेंट की बात करें। हमें पार्टी से, कॉरपोरेशन लेवल के पार्टियों से, पार्टी से कोई लेना देना नहीं होता, कैंडिडेट से लेना देना होता है।
अब मैं आपको बता दूं सर, आपके वार्ड से टोटल चार प्रत्याशी उठ रहे हैं। जो आज़ाद उम्मीदवार है वो सुशीला पाठक जी हैं और जो bjp पार्टी है वो राशि बशीन है। तो वहीं अगर आप पार्टी की बात करें तो अवतार कौर हैं और अगर congress पार्टी की बात करें तो वहाँ पर आपकी बबला जी की वाइफ उठी हुई है वहाँ से। ठीक है, अब आपको पता चल गया है चार प्रत्याशी।
मुझे बस मुझे पता चल।
ठीक है सर, आपका कहना?
नरेश कुमार।
नरेश कुमार जी, आपको किस पार्टी पे उम्मीद है कि वो आपके कार्य पूर्ण रूप से निभाएगी?
हम तो यही चाहते हैं जी कोई भी पार्टी आए चाहे आप आए bjp आए congress आए तो हमारे वार्ड की डेवलपमेंट हो।
और मुझे शौक़ भी है कि सब हमारी मार्केट जो अच्छी लगे और काम बढ़िया हो और हम भी उनकी हेल्प करेंगे। कोई भी काम कराना चाहता हम उनके साथ हैं।
अच्छा, इस बार नगर निगम इलेक्शंस में पहली बार आप पार्टी यहाँ पर उतरी है। उनका कहना है कि जनता एक बार हम पे विश्वास जताकर तो देखे, congress और bjp पर तो पहले भी विश्वास जता के देख चुकी है जनता, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
हम तो यही चाहते हैं भी कोई विश्वास वाली बात है, सभी पार्टियां ऐसे कहती हैं हमारे विश्वास करो, पर जब काम करेंगे तो ही पता लगेगा ना कौन काम कर रहा है, तो ही विश्वास बनेगा।
जैसे कि आपने सुना होगा वार्ड सेक्टर 28 के लोगों का कहना है कि हमें अपने वार्ड की डेवलपमेंट से मतलब है, कोई भी आए लेकिन काम कराने वाला प्रत्याशी की जीत हो। इसी के साथ आपको बता दें, अगर टोटल वार्ड वार्ड नंबर 10 की अगर तुलना की जाए, उसका निचोड़ किया जाए, तो यहाँ पर सभी पार्टी के समर्थक भी मिले हैं। आपने और भी अन्य लोगों से हमने जो बात की उसमें देखा भी होगा। ऐसी कुछ अहम खबरों को जानने के लिए बने रहिए Arth Parkash TV पर। मैं अवनी चौधरी, Arth Parkash TV से।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।